जॉर्ज एस पैटन कौन था ये? यूएसए के जनरल थे, आर्मी के जनरल। ऑफ कोर्स आप उनकी हेलमेट पर देख सकते हैं, फोर स्टार जनरल थे, एक बहुत ही बड़ा रैंक। उनका एक कोट है, a good plan violently executed now is better than a perfect plan executed next week. एक ऐसा प्लान जो अभी उतना अच्छा नहीं है, गुड प्लान है, okay okay type of plan है, ये प्लान अभी एग्जीक्यूट करना जो है वो बहुत बड़ी बात है, वो बहुत ही अच्छी बात है। एक परफेक्ट प्लान जो हम आने वाले हफ्ते में एग्जीक्यूट करने के बारे में सोच रहे हैं, ये ऐसा आने वाला वीक जो है वो कभी होता ही नहीं है। तैयारी में भी यही होता है कि कल से अच्छी तैयारी करूंगा। ये अच्छी तैयारी की ज़रूरत ही नहीं है, राइट? ठीक ठाक तैयारी आज कर लो, कल आए ना आए, राइट? ठीक ठाक तैयारी, भले ही ख़राब तैयारी हो, आज कर लो, भले ही दो पेजेस पढ़ो, आज पढ़ लो, don't leave it on tomorrow. ये मंत्र जिसने सीख लिया इसको किसी और की ज़रूरत है ही नहीं। सोचिएगा इसके बारे में। 8 November 2022 के the Hindu analysis by Prashant Mavani में आपका स्वागत है। और आज हमारे टेबल पर है चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। माल न्यूट्रिशन के बारे में बात करेंगे, India Pakistan relationship, EWS survives, इस पर एक वीडियो, एक डेडिकेटेड वीडियो 25 मिनट, एक वीडियो जो है 25 मिनट हमने बातचीत की है इस पर। ये वीडियो भी curiously education की चैनल पर अवेलेबल है। कॉप 27 की शुरुआत हो चुकी है, इसके बारे में भी बात आज हम करने वाले हैं। The frontline workers of the first 1000 day window of life, the Hindu का ये आर्टिकल है। विंडो ऑफ लाइफ, यहाँ पर पहला, पहले जो 1000 दिन होते हैं ना एक बच्चे के जीवन में, और ये जो 1000 दिन है वो जन्म के बाद 1000 नहीं, कॉन्सेप्शन से लेकर, कॉन्सेप्शन वाला जो दिन है उसको फर्स्ट डे पकड़ के चलिए तो उससे फिर 1000 दिन गिनने हैं। क्यों क्यों छोटे बच्चों के माल न्यूट्रिशन को लेकर इतनी सारी बातचीत होती है, डिस्कशन होती है, क्यों? उसके पीछे एक सिंपल रीज़न ये है, एक परिवार अगर है और उस परिवार में पांचों के पांच लोग हैं, पांच लोग हैं और पांचों के पांच लोग जो हैं वो बीमार हैं, हेल्थ वाइज बीमार रहते हैं, कॉग्निटिव डेवलपमेंट इतना अच्छा नहीं हुआ है, तो इस परिवार का क्या होगा? क्या ये परिवार सबसे बेस्ट परिवार की कैटेगरी में आ सकता है? नहीं। क्या यह सबसे पैसे वाले की कैटेगरी में आ पाएगा? नहीं। तो रीज़न इज हेल्थ बिगड़ गई, सारी चीज़ें जो है वो बिगड़ गई, और सिर्फ फिजिकल हेल्थ नहीं, इससे उनकी मेंटल हेल्थ जो है, खास करके कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी जो है वो भी नहीं होगा। अगर बेस ही आपका अच्छा नहीं है तो फिर उस पर आप नए नए जो माले बनाते जाएंगे तो it's not going to work, वो बिल्डिंग जो है वो गिर जाएगी। Same thing goes with a country. एक देश में ह्यूमन डेवलपमेंट अगर आपको अचीव करना है तो उसका स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन जो है ये बहुत ही ज़रूरी है, और उसके लिए माल न्यूट्रिशन यानी कि कुपोषण से लड़ना जो है वो उतना ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। जितने ज़्यादा कुपोषित लोग एक देश में होंगे उतना ही वो देश जो है वो कमज़ोर हो जाएगा। 300 फिल्म देखी आपने, 300 फिल्म में एक जो दिव्यांग होता है उसकी बहुत बहुत चाहना होती है, you know वो चाहता है कि वो वो 300 जो ग्रुप था उसका पार्ट बन जाए। अगर 300 फिल्म देखी आपने, जो पहला पार्ट था उसमें वो राजा के पास जाता है, लेकिन राजा कहता है कि नहीं, तुम लड़ाई नहीं कर सकते, अगर तुम चाहो तो तुम पानी देना, जो घायल सिपाही है तो उनकी देखभाल करना, ये सारा काम जो है वो अगर आप चाहो तो कर सकते हो। तो उसने कहा नहीं राजा मैं कर सकता हूँ, मुझे चाहिए। लेकिन फिर राजा बताता है कि एक कमज़ोर कड़ी जो है वो पूरे 300 लोग तो थे, तो 300 में से भी अगर 301 हो गई और उसमें जो एक व्यक्ति है वो कमज़ोर कड़ी बन जाएगा तो पूरी जो ये 300 की या फिर 301 की सेना है वो गिर जाएगी। तो ऐसा राजा ने कहा वो एक्सेप्टेबल नहीं है। चलिए वो एक अलग कहानी थी, लेकिन जस्ट एक एग्जाम्पल है कि देश में अगर कुछ या फिर ज़्यादा बच्चे जो हैं वो कुपोषण का शिकार हैं तो फ्यूचर में जब वो एडल्ट बनेंगे तो उनका परफॉर्मेंस जो है वो उतना अच्छा नहीं होगा in terms of physical labour, in terms of mental labour. तो माल न्यूट्रिशन को लड़ने के लिए आपको मैटरनल न्यूट्रिशन जो है उसके उस उस पर काम करना पड़ता है। एक लड़की जो होती है जब वो स्कूल जा रही है तो पहले उसको प्रॉपर एजुकेशन मिले, एजुकेशन के साथ साथ उसको प्रॉपर न्यूट्रिशियस बैलेंस डाइट मिले ताकि उसकी हेल्थ अच्छी हो। उसके बाद जब ये लड़की जो है वो थोड़ी बड़ी हो जाएगी, 18 प्लस हो जाएगी, लेट्स से 21 हो जाएगी, 24 हो जाएगी, उसने पढ़ाई लिखाई अच्छी की है, उसकी हेल्थ अच्छी है, नॉलेजेबल है, अब उसकी शादी होगी तो फिर जब वो प्रेग्नेंट होगी उससे पहले ही वो वो सारी चीज़ों चीज़ें जो है उसकी देखभाल करेगी, क्या खाना है क्या नहीं खाना है, ये वो सारी चीज़ें। तो फिर उसका जो बच्चा होगा वो बच्चा जो है वो माल न्यूट्रिशन से पीड़ित नहीं होगा, कुपोषण से पीड़ित नहीं होगा, क्योंकि माता जो है उसको पता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो मदर से शुरुआत होगी, मदर को प्रॉपर न्यूट्रिशन और एजुकेशन मिलना चाहिए, तब जाकर बच्चे के अंदर वो चीज़ जो है वो ये कुपोषण जो है वो नहीं होगा। अब क्यों हमें कुपोषण के खिलाफ लड़ना है?
बच्चों के जो छोटे बच्चों का जो मृत्यु दर है और डिजीज़ जो होते हैं बच्चों को, तो एक तो बच्चे की मृत्यु हो जाती है, वो परिवार पूरा डिस्टर्ब हो जाता है, इकोनॉमिकली भी बहुत बड़ा नुकसान होता है, डिजीज़ होता है तब भी वही चीज़ है, पेरेंट्स जो हैं उनको छुट्टियां लेकर फिर बच्चों के पीछे उनको हॉस्पिटल ले जाना है। ऑफ कोर्स वो करते हैं, लेकिन आप सोचिए कि अगर एक बच्चा जो है वो एक साल के अंदर एक पूरा महीना, दो दो दिन दो दो दिन ऐसे गिनेंगे तो पूरा एक महीना बच्चा जो है वो बीमार रहा है, तो पेरेंट्स उसको लेकर जाएंगे हॉस्पिटल में, तो उसका जो भी खर्च है, तो पेरेंट्स ने जो भी पैसे कमाए तो एक पूरा महीना जो है वो इलाज में चला गया, ऐसे इलाज में जिसको हम टाल सकते हैं, जिसको अगर माल न्यूट्रिशन को प्रिवेंट कर ले तो बहुत सारी डिजीजेस जो है वो नहीं होगी। फिर कॉग्निटिव डेवलपमेंट, यानी कि दिमाग की बुद्धि की जो बुद्धि का जो विकास है, अगर किसी बच्चे को कुपोषण है तो उसकी बुद्धि का विकास भी नहीं होता है। और फिर ऐसा नहीं है फिर उसके बाद आप उसको काजू बादाम खिलाएंगे तो फिर उसकी बुद्धि का विकास हो जाएगा, नो, एक बार नहीं हुआ तो नहीं हुआ, that's it, it's done. Productivity during adult life, इसकी इसकी वजह से उसकी जो एडल्ट लाइफ जब वो बड़ा हो जाएगा तब भी उसकी प्रोडक्टिविटी जो है उस पर एक इम्पैक्ट आएगा। तो पहले एक हज़ार दिन, जैसे मैंने आपको बताया, कॉन्सेप्शन से लेकर पहले दो साल का जो जीवन है ये बनते हैं उसके एक हज़ार दिन, जब से वो कंसीव हुआ वो बच्चा तब से। और इनफैक्ट उस बच्चे का जो दिमाग होता है 80 परसेंट जितना दिमाग, कितना 80 परसेंट जितने दिमाग दिमाग का विकास जो है वो पहले एक हज़ार दिन में होता है। तो ये क्रिटिकल विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है। पहले एक हज़ार दिन में उसका प्रॉपर न्यूट्रिशन फूड और ये सारी चीज़ें नहीं हुई तो फिर वो बच्चे का प्रॉपर डेवलपमेंट जो है, ये होलिस्टिक डेवलपमेंट जो है वो नहीं हो पाएगा। सरकार ने इसको लेकर flagship प्रोग्राम भी निकाला है, जैसे कि Poshan, Prime Minister's overarching scheme for holistic nourishment, right, इसको कहते हैं Poshan. Ministry of Women and Child Development के द्वारा इसको चलाया जाता है। इसको अप्रैल 2018 में लॉन्च किया था। इसका गोल बेसिकली यही है कि जो न्यूट्रिशनल आउटकम्स हैं इसको इम्प्रूव किया जाए। कैसे? अब ये कैपेसिटी बिल्डिंग पर फोकस करता है, और कैपेसिटी बिल्डिंग यानी कि जो जो एक आपको ढांचा चाहिए इस चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए, तो उस पर काम करता है। सर्विस डिलीवरी को और ज़्यादा इम्प्रूव करना, community mobilisation and participation, technology का इस्तेमाल करते हुए कम्युनिटीज़ जो हैं इनको इसका पार्ट बनाना, राइट, अलग अलग लोगों को इसका पार्ट बनाना। इंटर मिनिस्ट्रियल और inter departmental convergent planning and review किया जाता है। प्रेगनेंसीज को रजिस्टर किया जाता है, एंटी नेटल चेकअप किया जाता है और एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग पर जोर दिया जाता है। Evidence based intervention, pre conception care, फिर जो नासिक है महाराष्ट्र का डिस्ट्रिक्ट, तो वहाँ पर पेथ और सिनार ब्लॉक है, तो वहाँ पर ये चीज़ें जो है एविडेंस बेस्ड इंटरवेंशन जो है वो किए गए और प्री कॉन्सेप्शन केयर को जोर दिया गया। Ministry of health and welfare और महाराष्ट्र सरकार और यूनिसेफ ने मिलकर यहाँ पर काम किया। बच्ची जो है, लड़कियाँ जो होती हैं, लड़कियाँ और औरतें, तो उनकी हेल्थ पर जोर दिया, एजुकेशन पर जोर दिया और उसके बाद काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स जो हैं वो यहाँ पर हमें देखने को मिले। लास्ट माइल डिलीवरी किसके द्वारा की जाती है? आशा वर्कर्स के द्वारा, ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफ्स के द्वारा और आंगनबाड़ी वर्कर्स के द्वारा। एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये। इसके साथ साथ दूसरी हेल्थ सर्विसेज में भी ये एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। और उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश जो है तो उसमें पोषण पखवाड़ा रखा गया मार्च 2022 में। और फिर देखा गया कि जो फादर्स होते हैं, जो बच्चों के फादर हैं, तो वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट, जब फादर मदर को सपोर्ट करेगा तो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट you know outcome, अच्छा रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। इसी के साथ पंचायत प्रधान जो है, आशा वर्कर्स और दूसरे वर्कर्स जो है वो पंचायत प्रधान के साथ मिलकर काम करते हैं और पंचायत प्रधान जो है वो फिर गांव के लोगों को इकट्ठा करेंगे, उनको इम्पोर्टेंट चीज़ें बताएंगे और इस प्रकार से हम माल न्यूट्रिशन के खिलाफ लड़ रहे हैं, which is a very good thing. अब हमें हमारे जो फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं, आशा वर्कर्स के बारे में हमने बात की थी अभी कुछ दिनों पहले ही, तो और ज़्यादा एम्पावर करने की ज़रूरत है। The age of minimalism in India Pakistan ties. अब भारत और पाकिस्तान के बीच में जो डिस्कशन हो रही है ना, मीन्स जो रिलेशन है वो मिनिमलिज्म पर है, बहुत ही ना के बराबर बातचीत हो रही है। ना तो कोई ऐसी पॉलिटिकल विल है कि ग्रांड रिलेशनशिप डेवलप की जाए, कोई ऐसे ग्रांड जेस्चर्स नहीं हो रहे हैं जो पहले हो रहे थे। फॉर एग्जांपल मई 2014 में जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जीत गए तो उन्होंने सार्क के जो लीडर्स हैं उनको आमंत्रित किया शपथ विधि में, तो उस टाइम पर नवाज शरीफ भारत आए थे और लग रहा था कि अब भारत और पाकिस्तान के बीच में एक नया दौर जो है इसकी शुरुआत होगी। लाहौर गए थे हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी दिसंबर 2015 में, अफगानिस्तान गए थे और अफगानिस्तान से फिर उन्होंने तुरंत ही कॉल लगाया और फिर जहाँ तक मुझे याद है नवाज शरीफ जो हैं उनके उनके ग्रैंड चाइल्ड जो है, ग्रैंड ग्रैंड चिल्ड्रन, उनके उनके पोते या फिर पोती की शादी थी, लेकिन उनके घर में एक शादी थी और वहाँ पर पहुँचे थे हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, अचानक वहाँ पर गए। तो ऐसी चीज़ें जो है वो ऐसी कोशिशें हो रही थी, लेकिन अब सिर्फ दो नेशनल सिक्योरिटी मीन्स इससे पहले दो नेशनल हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोभाल, तो उनकी मुलाकात आई थिंक सिंगापुर में हुई थी पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के साथ। लेकिन अब ये सारी चीज़ें जो है वो बंद हो चुकी हैं, क्योंकि पाकिस्तान से एक ही बात, मीन्स पाकिस्तान से एक ही चीज़ भारत मांग रहा है कि बातचीत और टेररिज्म दोनों साथ में नहीं चल सकते, राइट। आप बातचीत करना चाहते हैं तो टेररिज्म को बंद कीजिए, टेररिज्म करना चाहते हैं तो हम बातचीत नहीं करेंगे। अब नॉर्मल रिलेशनशिप के पीछे भागने की ना तो पाकिस्तान ज़रूरत समझता है ना तो भारत समझ, समझता है। तो ये जो फेज़ ऑफ मिनिमलिज्म है ये अब दोनों देशों के बीच में आ चुका है। और पाकिस्तान में ड्यूअल पावर सेंटर है, एक तो सरकार है, गवर्नमेंट है, और दूसरी तरफ है उनकी आर्मी। तो बातचीत अगर सरकार से कर रहे हैं तो आर्मी दखल अंदाजी दे रही है। तो अब भारत ने क्या किया, डायरेक्टली आर्मी के साथ बातचीत करना जो है वो स्टार्ट कर दिया है। जिसके पास पावर है उसके साथ भारत बातचीत करेगा। फिर ऑनलाइन हेट की वजह से भी कई बार रिलेशनशिप खराब होते रहते हैं, राइट। इंडस वाटर ट्रीटी जो है 1960 की, यही एक सबसे बेस्ट ट्रीटी है जिसकी वजह से दोनों देशों के बीच में कुछ कोऑपरेशन जो दिख रहा है वो इसी लेवल पर है। बाकी दूसरे सारे लेवल पर ट्रेड व्रेड सारी चीज़ें जो है वो बंद हो चुकी हैं। और भारत में एक नया कॉन्फिडेंस आ चुका है कि अब हमें कश्मीर के अंदर शांति चाहिए तो उसके लिए पाकिस्तान की ज़रूरत नहीं है। हम हमारी सिक्योरिटी जो है उसके आधार पर हम हमारे कश्मीर को पीसफुल बनाएंगे, पाकिस्तान से बातचीत करके कोई फ़ायदा नहीं मिला। फिर अपने अपने जियोपॉलिटिकल चैलेंजेस के साथ उलझे हुए हैं दोनों देश। पाकिस्तान जो है वो अफगानिस्तान के इश्यू के साथ उलझा हुआ है, भारत जो है वो चाइना के साथ इश्यू जो है उसको उलझा रहा है, तो उलझा हुआ है। तो इसकी वजह से ऐसा कोई अर्जेंट नहीं है कि पाकिस्तान भारत के साथ और भारत पाकिस्तान के साथ बातचीत करे। और जैसे मैंने आपको बताया, पहले भारत जो है वो ट्रेडिशनल हेजिटेशन था कि हम गवर्नमेंट के माध्यम से, फिर पाकिस्तान गवर्नमेंट के माध्यम से आर्मी के साथ बातचीत करना चाहते थे। लेकिन अब भारत ने यह तय कर लिया है कि जिनके पास पावर है, जिसकी जिसकी लाठी उसकी भैंस, तो अगर आर्मी सारी चीज़ें कंट्रोल कर रही है तो फिर गवर्नमेंट के साथ बातचीत करने का क्या फ़ायदा, डायरेक्ट हम आर्मी के साथ ही बातचीत करेंगे, you know. तो भारत ने अब ये अपनी स्ट्रेटेजी जो है उसको भी इस प्रकार से चेंज कर दिया है। लेकिन अभी दोनों के बीच में बहुत ही मिनिमलिस्ट मिनिमलिस्टिक कॉन्टैक्ट है। E W S, economical weaker society section, right, economically weaker section section जो है, सेक्शन not sanction, section. तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया, इसको लेकर मैंने अलग से अलग से एक वीडियो बनाया है, 25 मिनट का एक वीडियो है, थरो वीडियो है, राइट। वो नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। एक सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया है ईडब्ल्यूएस पर थ्री इस टू टू, यानी कि तीन जजेस ने कहा यस, दो जजेस ने कहा नो, लेकिन तीन जजेस मेजोरिटी जो कहता है वही होता है। तो 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो ईडब्ल्यूएस के साथ जुड़ा हुआ है, तो इसको ग्रीन सिग्नल मिल चुका है। 10% रिजर्वेशन ईडब्ल्यूएस को मिलेगा और इकोनॉमिक क्राइटेरिया पर रिजर्वेशन की शुरुआत जो है इससे हो चुकी है। गरीब लोगों के लिए अच्छी बात है, वे सारे लोग जो गरीब हैं लेकिन जनरल कैटेगरी के पार्ट हैं तो उनको कोई ऐसा बेनिफिट नहीं मिलता था, अब उनको ये बेनिफिट मिलेगा। और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में और गवर्नमेंट जॉब्स में उनको रिजर्वेशन का बेनिफिट जो है वो मिलेगा। और इनको अब जो S C S T O B Cs हैं तो उनको इसका ये लाभ जो है वो नहीं मिलेगा। मीन्स उनको जो रिजर्वेशन मिल रहा था वो मिलेगा ही, लेकिन ई डब्ल्यू एस में उनको ये रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। ये पॉइंट भी आपको समझना है। वैसे मैं मेरा आग्रह यही रहेगा कि जो स्पेशल वीडियो मैंने बनाया उसको देख लीजिएगा, उसमें मैंने बहुत ही डिटेल्स में चीज़ें डिस्कस की हैं, वही चीज़ों को यहाँ पर रिपीट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। 50% कैप ऑन रिजर्वेशन, फ्यूचर में इसको लेकर कंट्रोवर्सीज हो सकती हैं। 50% जो रिजर्वेशन का एक अपर लिमिट है वो अब निकल चुकी है, अब रिजर्वेशन हो गया है 59.50% total reservation, right. 49.50 S C S T O B Cs को मिल रहा था, अब ये जो 10% है ये किसको मिलेगा, ई डब्ल्यू एस को। तो टोटल जो है ये 59.50 हो चुका है। E W S is an entirely new criterion. ये जो 50% कैप है वो एग्जिस्टिंग रिजर्वेशंस पर है, ई डब्ल्यू एस जो है वो नया क्राइटेरिया है। और क्वेश्चंस कुछ ये उठते हैं कि तमिलनाडु में 69% जो रिजर्वेशन है तो इसका जुडिशियल रिव्यू अभी भी बाकी है और 8 लाख रुपए की सीलिंग रखी गई है कि 8 लाख से कम की अगर किसी को इनकम है परिवार को तो उसको ई डब्ल्यू एस में गिना जा, मीन्स उसको वो ई डब्ल्यू एस का पार्ट जो है वो बन सकता है। तो 8 लाख जो है per year, it's like a little bit big amount, you know, कि इससे लगभग देश के ज़्यादातर लोग जो हैं इसका पार्ट बन जाएंगे। कॉप 27 के बारे में बात करें, ये मीटिंग कहाँ पर हो रही है? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 27, यानी कि यूनाइटेड नेशंस की जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी है तो इसकी ये ट्वेंटी सेवन्थवीं बैठक है। ट्वेंटी फर्स्ट जो थी वो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, पेरिस एग्रीमेंट के नाम से हम इसको जानते हैं, राइट। ट्वेंटी फर्स्ट ये ट्वेंटी फिफ्टीन में हुई थी, ये कॉप 21 पेरिस एग्रीमेंट की मीटिंग। तो दोस्तों इसकी शुरुआत इजिप्ट के शर्म अल शेख नाम के सिटी में इसकी शुरुआत हो चुकी है और इसमें सबसे बड़ी जो बात हो रही है अभी वो ये है कि क्लाइमेट चेंज जो है इसको लेकर जो कॉम्पनसेशन है, पैसा, रुपीस, राइट, डॉलर्स जो देने की बात है, तो उसका क्या होगा। इसका मेन प्रिंसिपल ये है, इसका जो उसूल है वो ये है कि आज के जो डेवलप्ड देश हैं वो गरीब देशों को या फिर डेवलप डेवलप्ड डेवलपिंग देशों को पैसा दें ताकि वो नई टेक्नोलॉजी को ख़रीद सके, वो वे सारी चीज़ें यूज़ कर सके जिससे कार्बन डाइऑक्साइड या फिर जैसे ग्रीन हाउस गैसेस हैं उनका एमिशन कम हो। फैक्ट्स और फिगर्स की बात करें तो दोस्तों, आप एक बार कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसको एमिट करते हैं तो पता है ये 300 से लेकर 1000 साल तक एटमॉस्फेयर में रहता है। इसका मतलब ये है कि जो पहला स्टीम इंजन, पहली छुक छुक गाड़ी जब चली, उसका जो धुआं है वो धुआं आज भी एटमॉस्फेयर में है और हर रोज़ हम कितना सारा धुआं जो है वो ऐड करते रहते हैं। दूसरी एक चीज़, दूसरा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट, यूएसए और यूरोप ने मिलकर अभी जो कार्बन डाइऑक्साइड एमिटेड है, जो अभी हमें देखने को मिल रहा है एटमॉस्फेयर में, तो 58% जो है ये दोनों ने मिलकर, यूएसए और यूरोप ने मिलकर कंट्रीब्यूट किया 58%। और यह तय किया गया था कि डेवलप देश जो है वो 2010 में यह तय किया गया था कि हर साल 100 बिलियन डॉलर जो है वो 2020 से वो गरीब देशों को या फिर डेवलपिंग देशों को देंगे, या डेवलप देश। लेकिन यूएनएफसीसी का कहना यह है कि उन्होंने 83.3 बिलियन ही अभी तक दिए हैं और वो भी डायरेक्टली नहीं। तो ये पैसे जो हैं वो देने की जो बात है वो डिस्कशन तो हो गया, लेकिन वो इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। और 27, ये जो कॉप 27 की मीटिंग है उसमें यही है कि जैसे इससे पहले मैंने बताया था, रेगुलर स्टूडेंट है तो आपको पता है कि मैंने कहा था कि बड़ी बड़ी बातें बहुत हो गई, अब इम्प्लीमेंटेशन करना है। कॉप, अब क्यों pardon, not COP, sorry, carbon dioxide emission जो है उसको 2010 के बेस से देखें कि 2010 में जितना एमिट कर रहे थे 2030 तक उसको 45% कम करना है। और पेरिस एग्रीमेंट के तहत यह तय किया गया है कि 2100 तक पहुंचे। अभी हम 2022 में हैं, तो हमारे पास जो 78 इयर्स है उसमें ये मेक श्योर करना है कि एवरेज, ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर जो है ये 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा ना हो। जिस प्रकार से हम आगे बढ़ रहे हैं, लग रहा है कि ये 2.5 डिग्री सेल्सियस को भी क्रॉस कर जाएगा, जिस प्रकार से चीज़ें चल रही हैं। तो अब बातें बहुत हो गई, टारगेट्स बहुत सेट हो गए। जैसे स्टार्टिंग का जो हमारा कोट था वो ये था कि आज जो भी करना है हमें आज करना है। आज भले ही छोटे स्टेप्स उठाए वो भी इम्पोर्टेंट है। हम क्या कर रहे हैं ये दुनिया के देश कि नहीं नहीं हम बड़े स्टेप्स उठाएंगे, बड़ी चीज़ें करेंगे, लेकिन कब? Next year. नेक्स्ट ईयर नहीं, आज से छोटे छोटे स्टेप्स उठाना स्टार्ट कर दो, नेक्स्ट ईयर बड़ी चीज़ कर लेना, लेकिन आज जो छोटा छोटा हो रहा है वो करो। इसकी रिक्वायरमेंट है। और भारत को भी ये समझ लेना चाहिए कि हमें इन देशों पर निर्भरता रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। Research and development renewable technologies पर हम करने लगे, नई टेक्नोलॉजीज बनाकर ही हम क्लाइमेट चेंज को रोक पाएंगे, you right. तो भारत को ऐसी टेक्नोलॉजीज बनाने की ज़रूरत है जिन टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करते हुए हम दूसरे छोटे देशों को भी मदद, उनकी भी मदद कर सकें, राइट। दोस्तों, हमारे इंजीनियर्स जो हैं, जो इंजीनियरिंग की पढ़ाई करते हैं और इंजीनियरिंग की जो जो टीचर्स हैं, जो फैकल्टीज़ हैं, उनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, क्योंकि सारी चीज़ें इंजीनियर्स ने ही बनाई है। तो आज के जो हमारे इंजीनियर्स हैं और इंजीनियर्स को बनाने वाले जो टीचर्स हैं, उनको ऐसे इंजीनियर्स बनाने पड़ेंगे जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर जोर दें, और ये एक एनवायरनमेंट जो है वो इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशंस में होना चाहिए। फंड वंड ये सारे इश्यूज होते, कभी भी कोई परफेक्ट टाइम नहीं आएगा कि आपके पास फंड भी हैं, यंगस्टर्स भी हैं, ऐसा कभी वक्त नहीं आएगा। हमेशा चैलेंजेस में से ही रास्ता मिलता है। तो इस चीज़ को समझ लेना है जल्द से जल्द, और ऐसे यंगस्टर्स, ऐसे माइंड्स को इग्नाइट करना है जो इसके सॉल्यूशंस, जेन्युइन सॉल्यूशंस जो हैं वो निकाल सके चीप लेवल पर, you know, अच्छी क्वालिटी के सॉल्यूशंस लेकिन बहुत ही सस्ते, जो छोटे से छोटा, गरीब से गरीब देश भी इसका इस्तेमाल कर सके। क्योंकि ये अमीर देश जो है उनकी मानसिकता ही ऐसी है, वो कभी भी जितनी चाहिए उतनी मदद नहीं करेंगे, वो अपने अपने बारे में सोचेंगे। जियोपॉलिटिकल लेवल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको यही चीज़ जो है वो नज़र आएगी। तो आर एन डी जो है रिन्यूएबल एंड हमें खुद की टेक्नोलॉजी बनाकर क्लाइमेट चेंज को रोकने की कोशिश करनी चाहिए। और curiously education जो है ये मिशन लाइफ को प्राउडली सपोर्ट करता है। जो भी छोटे बड़े चेंजेस हम कर सकते हैं, वो हमें जो भी स्टेप्स हम उठा सकते हैं वो उठाने की शुरुआत आज से ही कर देनी चाहिए। वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों हिट द लाइक बटन, इस वीडियो को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, दूसरे स्टूडेंट्स को भी हिंदू एनालिसिस के बारे में ज़रूर बताइएगा। I will see you soon with some more interesting videos. Till then, enjoy your studies. God bless you all. Jai Hind.